हेलो नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे टेंथ ऑफ दिसंबर के एडिटोरियल सेशन की, और सेशन स्टार्ट करें उससे पहले एक नए कोर्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी। ये कोर्स ग्रामर का कोर्स है जो कि हर एक एग्जाम के लिए उपयोगी है। आप इसे एप्लीकेशन से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर जीरो टू एडवांस अप्रोच रखी गई है, बिल्कुल बेसिक से लेकर और एडवांस लेवल तक, जहाँ तक एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं वहाँ तक का लेवल यहाँ पे आपको मिलेगा। 50 टू 75 मिनट्स की क्लास होती है। मंडे टू सैटरडे आपको एक वीडियो, प्री रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाता है, संडे का ऑफ रहता है, ठीक है। रेगुलर इंटरवल पर मोटिवेशनल क्लासेस भी मिलेंगी और वोकेबलरी भी यहाँ पे करवाई जा रही है और उसका रिवीजन भी साथ-साथ में करवाया जा रहा है। तो ये सब फीचर्स हैं। इसके लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से, और या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से भी डाउनलोड इसे किया जा सकता है। जैसे आप डाउनलोड करते हैं तो कुछ इस तरीके से और भी कोर्सेज यहाँ पर नजर आते हैं। इन कोर्सेज में क्लोज टेस्ट पैराजम्बल का कोर्स है, एक यहाँ पे वोकेबलरी की ई बुक उपलब्ध है, दो ई बुक्स हैं, एक, अ, दो ई बुक्स वोकेबलरी की हैं और एक ई बुक यहाँ पे एयरफोर्स और नेवी के बच्चों के लिए है। ये वाला जो कोर्स अब नेक्स्ट वेंसडे को स्टार्ट होगा, जहां पर दो एडिटोरियल्स मिलते हैं। अगर आप एक एडिटोरियल जो आप पढ़ रहे हैं उससे अतिरिक्त आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये वाला कोर्स आप बाई कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करेंगे। कॉमन एरर से पहला क्वेश्चन देखिए। It would be at the stage of entertaining objections that questions such as whether the project was truly a public purpose could be dealt in. It would be at the stage, तो ये उस स्टेज पर होगा ऑफ एंटरटेनिंग ऑब्जेक्शंस, कि जो भी ऑब्जेक्शंस है, जो भी आपत्तियां हैं, उनके बारे में विचार किया जाए। एंटरटेनिंग का मतलब यहाँ विचार करना है। दैट की क्वेश्चंस की प्रश्न, जैसे कि सच एज का प्रयोग एग्जाम्पल के लिए करते हैं, प्रश्न कौन से, जैसे कि whether the project was truly a public purpose, की क्या ये जो प्रोजेक्ट है वो ट्रूली एक वास्तव में क्या एक पब्लिक पर्पज है, क्या एक लोक उद्देश्य के कारण है, कुड बी डेल्ट इन। तो इन प्रश्नों को क्या किया जा सकता है, डील किया जा सकता है। तो डील करना है प्रश्नों के साथ, इसलिए यहाँ पे डील इन नहीं आएगा, डील विद आएगा। डील विद का मतलब टैकल करना है, हैंडल करना है। डील इन का मतलब व्यापार करना होता है, ट्रेड इन भी होता है, डील इन भी होता है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, the judgment of the Madras high court, Madras high court का जो जजमेंट है, who had been, who had taken a nuanced position, वो मद्रास हाई कोर्ट जिसने की एक न्यूएंस्ड पोजीशन ले रखी है। न्यूएंस्ड की हम चर्चा करेंगे जब हम एडिटोरियल पढ़ेंगे। खैर यहाँ पे एक बात समझने की है कि हाई कोर्ट के लिए आप हु कैसे लगा सकते हैं, हु तो पर्सन के लिए आता है, इसलिए ये एरर हो जाएगा। यहाँ पे हु के स्थान पे क्या आना चाहिए, विच, ये एरर है यहाँ पे, ठीक है। इससे बाद में अगर बात करें तो तीसरा क्वेश्चन है, द थ्री जजेस बेंच, तीन जजेस की जो बेंच है हैज now ruled, उसने निर्णय दिया है, रूल का मन निर्णय देना है, that the high court was wrong in holding, कि हाई कोर्ट उस निर्णय को देने में गलत था, that clearances under environmental and forest laws, कि जो भी क्लियरेंसेज थे, क्लियरेंसेज का मतलब अप्रूवल्स मान लो, तो जो भी अप्रूवल्स थे किसके तहत, क्लियरेंसेज किसके तहत? एनवायरमेंटल एंड फॉरेस्ट लॉज के तहत, पर्यावरणीय और जो वन्य नियम हैं उनके तहत were required even before the initial land acquisition notice. एक बार फिर समझना, यहाँ पे एरर वाला पार्ट जो है वो एक नंबर होगा, थ्री जजेस नहीं आएगा, जज आएगा। इस बात की जानकारी आपको एडिटोरियल मिल जाएगी क्यों आएगा। फिलहाल आप आंसर मार्क कर लें, एक नंबर आंसर आएगा। अब देखिए प्रश्न, आपका जो टाइटल है इसका, इस एडिटोरियल का, वो है the road taken. Road taken का मतलब ये रास्ता अपनाया गया है, ठीक है। रोड का मतलब सड़क है, लेकिन आप मार्ग भी कह सकते हो, रास्ता भी कह सकते हो, टेकन का लिया गया है, तो ये रास्ता अपनाया गया है हाई कोर्ट के द्वारा, उसकी बात यहाँ पे आप करेंगे। बाई अपहोल्डिंग, बाई प्रेपोजिशन है तो आईएनजी है। अपहोल्ड का मतलब सपोर्ट करना होता है, सपोर्ट भी कह सकते हो, एंडोर्स भी कह सकते हो, एडवोकेट भी कह सकते हो, एस्पाउज कह सकते हैं, चैंपियन कह सकते हैं। इन सभी का मतलब है साथ देना, ठीक है। तो बाई अपहोल्डिंग नोटिफिकेशंस, नोटिफिकेशंस को अपहोल्ड करते हुए, नोटिफिकेशंस सूचनाओं को बोलते हैं, तो सूचनाओं को अपहोल्ड करते हुए, सूचनाओं को मतलब बरकरार रखते हुए, इंटेंडिंग टू, कौन से नोटिफिकेशन जिनमें इरादा था, इंटेंड का इरादा रखना, टू एक्वायर एग्रीकल्चर लैंड की प्राप्त की जाए, एक्वायर का प्राप्त करना, एग्रीकल्चरल एडजेक्टिव है, एएल लग रखा है, ये काफी बताता रहता हूं आपको कि जिन शब्दों का एंड एएल से होता है, चाहे वो कम्युनल हो, चाहे वो नेशनल हो, चाहे वो ट्रांजैक्शनल हो, इसी प्रकार से एग्रीकल्चरल है तो एडजेक्टिव है, लैंड यहाँ पे नाउन है, तो कृषि भूमि को अधिग्रहित करने का जो इरादा था उन नोटिफिकेशंस को अपहोल्ड करते हुए, और क्यों अधिग्रहित करनी थी, तो इस उद्देश्य के लिए for the purpose, proposed Chennai Salem greenfield highway, proposed प्रस्तावित Chennai Salem greenfield highway, highway राजमार्ग, चेन्नई सलेम, चेन्नई से सलेम जाने वाला ग्रीनफील्ड हाईवे का मतलब जो खेतों में से होकर गुजरे, ग्रीनफील्ड का मतलब होता है ऐसी भूमि जो कृषि भूमि है, ठीक है। इस हाईवे के लिए the Supreme Court has both paved the way, तो ऐसा करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया वो बता रहा है। यहां तक बात समझिए पहले, ये कहना चाह रहा है कि जो नोटिफिकेशंस में ये इंटेंशन था कि एग्रीकल्चरल लैंड प्राप्त की जाए, जो प्रस्तावित चेन्नई सलेम ग्रीनफील्ड हाईवे है उसके लिए उन नोटिफिकेशंस को बरकरार रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दो चीजें यहां पे की है। एक चीज तो क्या किया है, paved the way. Paved the way का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सेट द सीन, मतलब रास्ता क्लियर करना, क्लियर द वे, मार्ग प्रशस्त करना कह सकते हो, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने दो चीजें यहां पे की है। एक तो सुप्रीम कोर्ट से पहले दया आएगा, ये बताइए आपको, दो चीजें की है। एक तो यहां पे मार्ग प्रशस्त किया है किसके लिए, completing the land acquisition process.
भूमि अधिग्रहण का जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट करने के लिए एक्विजिशन का अधिग्रहण होता है, इसका मतलब आप एक्वायरमेंट कह सकते हो, ठीक है, इसका मतलब आप गेन करना कह सकते हो। तो भूमि अधिग्रहण प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए मार्ग प्रशस्त किया है और साथ ही में क्या किया है, तो देखो बोथ अपने साथ में एंड लेता है। दूसरा काम क्या किया है, सॉट, चाहा है, सीक की सेकंड फॉर्म है सॉट, टू इंश्योर, इंश्योर का सुनिश्चित करना, क्या चीज, दैट एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस, कि जो पर्यावरणीय स्वीकृतियां हैं, क्लियरेंस मतलब स्वीकृति देना, अप्रूवल देना, आर ऑब्टेन्ड, उनको प्राप्त किया जाए बिफोर इट्स कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन से पहले। बात समझ में आ रही है? तो सुप्रीम कोर्ट ने यहां दोनों काम किए हैं। एक तो क्या किया है, paved the way for completing the land acquisition process, जो भी भूमि अधिग्रहण प्रोसेस है उसको कंप्लीट करने के लिए रास्ता प्रशस्त किया है। दूसरा यहां पे यह भी सुनिश्चित करना चाहा है कि पर्यावरणीय स्वीकृतियां या अप्रूवल लिए जाएं, किससे पहले, इसके कंस्ट्रक्शन से पहले, इस राजमार्ग को बनाने से पहले। यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि इसके लिए जो अप्रूवल चाहिए वो अप्रूवल भी लो कि कहीं पर्यावरण को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है। ऑब्टेन का मतलब प्राप्त करना है, आर ऑब्टेन्ड पैसिव वॉइस है। आगे आ जाओ। इट हैज रूल्ड, रूल्ड का मतलब, अ, निर्णय देना होता है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के लिए इट है, इसने निर्णय दिया है that it will be premature, कि ये जो चीज है वो प्रीमैच्योर होगी। प्रीमैच्योर मतलब अपरिपक्वतापूर्ण, कि ये आप, अ, गलत करोगे ऐसा करके। क्या चीज, टू एक्सपेक्ट, कि अगर आप ये आशा रखते हो द अथॉरिटीज, अधिकारियों से, टू ऑब्टेन एनवायरमेंटल अप्रूवल्स, कि वो पर्यावरणीय अप्रूवल्स, अब भले ही अप्रूवल्स की जगह आप क्लियरेंसेस लिख दो, बात एक ही है कि अगर आप ये आशा करते हो अधिकारियों से कि वो पर्यावरणीय अप्रूवल्स लेंगे एट द स्टेज, किस स्टेज पर, स्टेज है of identifying the land, at the stage of identifying land, जब भूमि को आइडेंटिफाई करने की बात चल रही है, पहले तो इनको भूमि अधिग्रहण करने के लिए जमीन भी तो देखनी है, तो जमीन देखने के समय ही कौन सी जमीन जो कि लिंक्ड है, जो जुड़ी हुई है, लिंक में टू भी लगता है, विद भी लगता है, किससे जुड़ी हुई है, प्रस्तावित, प्रपोज्ड प्रस्तावित, ये पास्ट पार्टिसिपल है। अलाइनमेंट का मतलब संरेखण होता है, पुट इनटू अ, कह सकते हो स्ट्रेट लाइन, बिल्कुल सीधी रेखा में रखना, किसी के साथ मतलब पैरेलल रखना उसको बोलते हैं। तो जो प्रस्तावित अलाइनमेंट है ऑफ ए हाईवे, एक राजमार्ग का, तो प्रस्तावित जो राजमार्ग की आप बात कर रहे हो उसके जुड़ी हुई जो जमीन है उसको आइडेंटिफाई करने की स्टेज पे अगर आप ये सोचते हो कि अधिकारियों से आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि वो पर्यावरणीय स्वीकृतियां लेंगे, तो ये जो चीज है वो प्रीमैच्योर होगा। बट लेकिन once the land was notified, लेकिन एक बार जब लैंड नोटिफाई कर दी जाए, नोटिफाई फॉर एक्विजिशन, एक्विजिशन का अधिग्रहण है, नोटिफाई का सूचित करना होता है, लेकिन यहां पे सूचित करने का मीनिंग बैठेगा नहीं। अदरवाइज अगर आप ट्रांसलेट करोगे तो कहीं और ही अर्थ जाएगा ये, इसलिए नोटिफाई का मतलब यहां पे लोगे पॉइंट आउट, इशारा करना, संकेत करना, ये इसका मीनिंग लोगे यहाँ पे। वैसे इसका इन्फॉर्म करना होता है, ठीक है। लेकिन एक बार जब जमीन जो है उसको पॉइंट आउट कर दिया गया फॉर एक्विजिशन की भी, इस जमीन को हम अधिग्रहित करेंगे, and surveyed for feasibility, feasibility होता है प्रैक्टिकलिटी, व्यवहारिकता, व्यवहार्यता।
प्रैक्टिकलिटी, ठीक है। और अगर एक बार आपने, वाइबिलिटी भी होता है इसका, और एक बार अगर यहाँ पे उस चीज की मतलब सर्वे भी कर लिया गया कि हाँ ये जमीन काम कर लेगी, इस जमीन से काम हो जाएगा हमारा। प्रैक्टिकलिटी का मतलब यही है कि क्या व्यवहारिक रूप से वो जमीन जो है वो राष्ट्रीय राजमार्ग, मतलब राजमार्ग की बात है, चेन्नई सलेम हाईवे है, उसका रूप ले लेगी। They would have to apply, तो फिर ये ऑफिसर्स के लिए है, ये अथॉरिटीज के लिए है, तो उनको फिर अप्लाई करना पड़ेगा for all statutory statutory clearances. Statutory का मतलब होता है वैधानिक, लीगल, तो फिर उनको जो भी लीगल क्लियरेंसेज चाहिए, क्लियरेंसेज मतलब अप्रूवल्स चाहिए, उनके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। एक बार फिर समझना, सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे रूल किया है, यहां पे क्या किया है, मतलब निर्णय दिया है कि यह बात प्रीमैच्योर होगी कि अगर आप ये सोचें या आशा करें कि जो भी अधिकारी लोग हैं वो पर्यावरणीय स्वीकृतियां लें और उस स्टेज पर लें कि जब जमीन ही तय नहीं हुई है फिलहाल तक, तो फिलहाल तो स्टेज वो चल रही है कि जमीन को आइडेंटिफाई करना है, कौन सी जमीन जो जुड़ी हुई है प्रस्तावित राजमार्ग से। अलाइनमेंट का मतलब सीधी रेखा में रखना है, तो जो राजमार्ग की आप बात कर रहे हो, जिस जमीन की आप यहाँ पे जरूरत पड़ेगी राजमार्ग का रूप देने के लिए, उसकी बात कर रहे हैं। लेकिन अगर एक बार यहाँ पे जमीन की पहचान हो गई, उसको पॉइंट आउट कर लिया कि ये जमीन अधिग्रहित करोगे और उसका सर्वे भी कर लिया कि हाँ ये वाइबिलिटी है, इसकी प्रैक्टिकलिटी है, बिल्कुल व्यवहार्यता है, तो फिर उन अधिकारियों को क्या करना पड़ेगा, उन अधिकारियों को अप्लाई करना पड़ेगा वैधानिक क्लियरेंसेस के लिए, अप्रूवल्स के लिए, ठीक है। तो यहां पे इनकी जरूरत पड़ेगी। It would be at the stage of entertaining. अब देखो एंटरटेन का मतलब मनोरंजन करना नहीं है। अगर मनोरंजन करना पढ़ोगे, देखो अंग्रेजी के एक ही मीनिंग का अलग-अलग रेफरेंस में जाते जाते बहुत सारे अलग-अलग मीनिंग निकलते हैं। अगर आप यहाँ पे मनोरंजन करना मीनिंग पढ़ोगे तो फिर इसका ट्रांसलेशन करते समय आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या कहना चाहता है। इसका मतलब यहाँ पे है कंसीडर करना, एंटरटेन का मतलब यहाँ पे है थिंक अबाउट, थिंक अबाउट कह सकते हो या फिर कंसीडर करना कह सकते हो, किसी चीज के बारे में सोचना कह सकते हो। तो क्या कहना चाह रहा है कि it would be at the stage of entertaining objections. Objections का मतलब आपत्तियां होती हैं, तो ये तो चीज है उस स्टेज पर होगी कि क्या ऑब्जेक्शंस के बारे में आप सोचें, दैट की क्वेश्चंस की कुछ क्वेश्चन जैसे कि सच एज, जैसे कि whether the project was truly a public purpose की जो प्रोजेक्ट है, कौन सा project, Chennai Salem greenfield highway की बात है। चूंकि हम प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा पहले कर चुके हैं, इस कारण से प्रोजेक्ट को डेफिनेट मानते हुए द का प्रयोग किया गया है। वॉज ट्रूली वास्तविक रूप से अ पब्लिक पर्पज, कि ये वास्तविक रूप से एक पब्लिक पर्पज के लिए है, लोगों के, लोगों के लिए है, ठीक है। तो इन प्रश्नों को फिर डील किया जा सकता है। डील विद बताया था, ये कॉमन एरर में आया था, एक बार फिर समझना।
लेकिन ये देखो यहाँ से पढ़ेंगे, it would be at the stage of entertaining objections that questions such as whether the project, project was truly a public purpose, uh, could be dealt with. तो ये फिर उस स्टेज पर होगा, किस स्टेज पर कि आप जो भी आपत्तियाँ हों उनके बारे में विचार करें। कैसी आपत्तियाँ कि कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं, क्वेश्चंस ऐसे कि ये जो प्रोजेक्ट आप चला रहे हो क्या ये पब्लिक पर्पज के लिए है, फिर इन क्वेश्चंस को आप डील कर सकते हो। एक बार ये नोटिफाई, मतलब ये एक बार क्या आप पॉइंट आउट कर लो कि इस जमीन को लेना है, ये एक्विजिशन करना है, उसके बाद की बातें हैं, ठीक है। उससे पहले अगर आप सोचते हो तो ये गलत है। हाउएवर, हालाँकि the land could be taken over, take over का मतलब होता है अधिग्रहित करना, है ना। आप अगर किसी चीज पर कंट्रोल ले लेते हो, टेक कंट्रोल ओवर, उसे भी कहते हैं टेकन ओवर। हालाँकि the land could be taken over, ये पैसिव वॉइस है, जमीन को अधिग्रहित किया जा सकता है। एंड कंस्ट्रक्शन बिगन, ये बिगन क्यों आया? क्योंकि देखो कुड भी यहाँ लगा रखा है, इसी कुड बी को यहाँ पे रिपीट करो आप, ये बस आपको रिपीट करके नहीं दिया गया है और वास्तव में रिपीट करना भी नहीं चाहिए ग्रामर के अनुसार, तो इसको एक बार ही रखेंगे, लेकिन यहाँ पे भी कुड बी है, इसी कारण से एंड कंस्ट्रक्शन कुड बी, ये कुड बी जुड़ा है यहाँ पे, ठीक है। कंस्ट्रक्शन कुड बी बिगन, इसी कारण से बी के साथ थर्ड फॉर्म में बिगिन बिगिन बिगन। हालाँकि जो लैंड है उसको टेक ओवर किया जा सकता है, उसको अधिग्रहित किया जा सकता है और कंस्ट्रक्शन को शुरू किया जा सकता है only after the competent authorities. कब? जब केवल सक्षम अधिकारी, कंपिटेंट का मतलब कैपेबल, एबल, जो सक्षम है, एफिशिएंट है, प्रोफिशिएंट है, स्किल्ड है, जो सक्षम अधिकारी जो है गिव देयर क्लियरेंसेज, वो अपने क्या कर दें, स्वीकृतियाँ दे दें। देयर क्यों आ रहा है? क्योंकि अथॉरिटीज प्लूरल है तो पजेसिव एडजेक्टिव है, देयर के बाद में ये नाउन है, पजेसिव एडजेक्टिव अपने बाद में नाउन लेता है। तो हालाँकि जो लैंड है उसको टेक ओवर किया जा सकता है और कंस्ट्रक्शन को शुरू किया जा सकता है। कब कर सकते हैं? केवल तभी जब सक्षम अधिकारी जो है अपना, आ, मतलब सक्षम का मतलब यहाँ पे यूँ नहीं है कि उनमें क्षमता है, इसका मतलब जो भी उससे संबंधित अधिकारी हैं, द ऑफिसर कंसर्न्ड है, वो अपना क्लियरेंसेस दे दें। अलोंग विद मेजर्स ऑफ, किसके साथ साथ, तो मतलब पैरेलल कुछ चीजें और है, अलोंग विद इसके साथ साथ मेजर्स, मेजर्स का मतलब उपाय कह सकते हो या स्टेप्स कह सकते हो, फॉर मिटिगेटिंग, मिटिगेटिंग का मतलब कम करना, डिमिनिश करना, रिड्यूस करना, है ना, एंड रेमेडिंग, रेमेडिंग का मतलब उपाय करना। अब चूँकि एंड के पहले <coughs> मिटिगेटिंग है तो ऐसे ही आईएनजी यहाँ पे है। पॉसिबल एनवायरमेंटल डैमेज, पॉसिबल संभावित, एनवायरमेंटल पर्यावरणीय, डैमेज क्षति, डैमेज नाउन है, एनवायरमेंटल एडजेक्टिव है, फिर देख लो ए एल आ रहा है लास्ट में तो एडजेक्टिव होगा। तो क्या कह रहा है कि भाई, अ, एक तो कम करना कि भी पर्यावरणीय जो भी संभावित डैमेज हो उसको कम करें, और अगर हो भी जाए तो उसका कुछ उपाय करें। इन स्टेप्स के साथ साथ यहाँ पे लैंड को टेक ओवर कर सकते हो आप और कंस्ट्रक्शन को शुरू कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे अथॉरिटीज की क्लियरेंस की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है।
The judgment of the Madras high court, तो जो निर्णय है किसका, मद्रास हाई कोर्ट का। विच हैड टेकन, ये भी एक कॉमन एरर में था, विच किसके लिए आ रहा है, मद्रास हाई कोर्ट के लिए। Which had taken Madras high court के लिए है, तो जिसने की लिया था अ न्यूएंस्ड पोजीशन। न्यूएंस्ड पोजीशन का मतलब बिल्कुल बारीकी से सोच समझकर जो स्थिति या रुख बताया था। न्यूएंस का बिल्कुल बारीक को बोलते हैं। न्यूएंस्ड पोजीशन का मतलब है बिल्कुल आपने सारे प्रोज एंड कॉन्स सोच लिए हैं, बहुत बारीकी से सोच लिया है, टू द पॉइंट आपने सोच लिया है, तो वो न्यूएंस्ड पोजीशन है। न्यूएंस्ड एडजेक्टिव का काम करेगा, पोजीशन नाउन है, ये आर्टिकल को देखकर समझ पाएंगे आप। पहला वर्ड एडजेक्टिव, दूसरा नाउन। तो जो जजमेंट है मद्रास हाई कोर्ट का, वो मद्रास हाई कोर्ट जिसने की एक न्यूएंस्ड पोजीशन यहां पे ली थी in favour of environmental protection, किसके पक्ष में, पर्यावरणीय सुरक्षा के संदर्भ में, एग्रीकल्चर के agriculture and preservation of rural livelihoods, कृषि के पक्ष में, और प्रिजर्वेशन का मतलब संरक्षण, किसका संरक्षण, रूरल लाइवलीहुड्स, जो भी ग्रामीण आजीविकाएं हैं, गांव के लोग जो कमाई करते हैं खेती-बाड़ी के जरिए, उनका इसने ध्यान रखा था। किसके ऊपर, मतलब किस पर प्रेफरेंस दी, किसके, किस चीज को सेकेंडरी रखा, किसको प्राइमरी रखा, तो प्राइमेसी जो है, प्रेफरेंस जो है वो इन चीजों को दिया, किसकी बजाय, इकोनॉमिक बेनिफिट्स, आर्थिक लाभ की बजाय। आर्थिक लाभ किसका, of a new highway on virgin land, एक नए राजमार्ग का। आर्थिक लाभ किसका, एक नए राजमार्ग का। कहां पर, वर्जिन लैंड पर। वर्जिन का मतलब वैसे तो अनमेरिड होता है, सेलिब्रेट होता है, लेकिन यहां पे वर्जिन का मतलब है जो अनयूज्ड है, जो पहली बार यूज की जाएगी जमीन, उसकी बात कर रहा है। Has been set aside, set aside का मतलब एक तरफ रख देना, सेट का मतलब रखना, असाइड का एक तरफ, एक तरफ रख देना मतलब इग्नोर कर देना, उपेक्षा कर देना। इन द प्रोसेस का मतलब क्या है, इस प्रोसेस में। एक बार फिर समझना, तो जो मद्रास हाई कोर्ट का जजमेंट है, अगर मैं यहां से लेकर यहां तक की बात को हटा दूं तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्ट्रक्चर क्या है। मद्रास हाई कोर्ट का जो जजमेंट है, उस जजमेंट को इस प्रोसेस में दरकिनार किया गया है, एक तरफ रखा गया, उसकी उपेक्षा की गई है। अब मद्रास हाई कोर्ट ने क्या यहाँ पे जजमेंट दिया था, इसने एक बहुत ही न्यूएंस्ड पोजीशन ली थी, बहुत सोच समझकर इसने एक निर्णय लिया था। इसने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, एग्रीकल्चर और प्रिजर्वेशन रूरल लाइवलीहुड्स, मतलब ग्रामीण आजीविकाओं के संरक्षण, कृषि और पर्यावरणीय प्रोटेक्शन को तवज्जो दी थी। किस बात पर, जो राष्ट्रीय राजमार्ग, नया जो राजमार्ग है, जो नई जमीन पर स्थापित होने वाला है, इसके बेनिफिट्स के ऊपर तवज्जो इन चीजों को दी थी। तो इस जो जजमेंट को क्या किया गया, सेट असाइड कर दिया गया, उपेक्षा की गई। Has been set aside passive voice है, सेट की तीनों फॉर्म सेम होती हैं, सेट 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 ही होता है। आगे देखिए, the high court had shown greater sensitivity, high court ने शोन दिखाई, ग्रेटर सेंसिटिविटी मतलब कहीं ज्यादा संवेदनशीलता, टू पॉसिबल लाइवलीहुड्स, किसकी तरफ, पॉसिबल लाइवलीहुड्स की जो संभावित आजीविकाएं हैं, जो भी कमाते हैं लोग वहां पे, उस पे ज्यादा संवेदनशीलता दर्शाई। एंड इकोलॉजिकल कंसर्न्स, इकोलॉजिकल का मतलब पारिस्थितिकी और कंसर्न्स का मतलब चिंताएं, कि पर्यावरण जो है वो डैमेज नहीं होना चाहिए, इस प्रति की चिंता दर्शाई, इन चिंताओं के प्रति संवेदनशीलता दर्शाई।
तो हाई कोर्ट ने यहाँ पे कहीं ज्यादा संवेदनशीलता दर्शाई, किन मुद्दों की तरफ? पॉसिबल लाइवलीहुड्स और इकोलॉजिकल कंसर्न्स की तरफ। यहाँ ग्रेटर क्यों आया? डिग्री कंपैरेटिव, जबकि यहाँ तो तुलना है ही नहीं। यहाँ तुलना है, अगर पिछला रेफरेंस आप उठा के देखोगे, पिछले स्लाइड में देखोगे तो यहाँ आपको समझ में आएगा कि यहाँ कंपैरिजन था कि इकोनॉमिक बेनिफिट्स इसने नहीं देखे, बल्कि सहानुभूति दर्शाई है पॉसिबल लाइवलीहुड्स और इकोलॉजिकल कंसर्न्स को लेकर। इकोलॉजिकल फिर से एडजेक्टिव है, ए एल एंडिंग वर्ड है। ऐसे बहुत सारे वर्ड आप इकट्ठे कर सकते हैं, नोट्स में नोट कर सकते हैं। इकोलॉजिकल हो गया, नेशनल हो गया, कम्युनल हो गया, ट्रांजैक्शनल हो गया, है ना। या फिर यहाँ देखेंगे आप, अभी मैंने बताया था एक दो वर्ड्स यहाँ पे भी एनवायरमेंटल हो गया। तो ये बहुत सारे वर्ड्स हैं जिसके अंदर ए एल एंडिंग वर्ड्स हैं जिनको आप एडजेक्टिव कहते हैं। आगे देखिए, it had favoured early judicial intervention. Intervention का हस्तक्षेप होता है, इंटरफेरेंस होता है। तो हाई कोर्ट ने क्या किया था? फेवर किया था, मतलब पक्ष लिया था किसका? जो पहले जो न्यायिक हस्तक्षेप हुआ था उसका। रिलाइंग ऑन, किस पर निर्भर होते हुए, रिलाई के साथ में ऑन लगता है। रिलाई ही नहीं, जिस भी शब्द का मतलब निर्भर होना होता है वहां पे ऑन लगेगा, चाहे वो रिलाई ऑन हो, चाहे वो डिपेंड ऑन हो, चाहे वो रेस्ट ऑन हो, या फिर काउंट ऑन हो, या फिर हिंज ऑन हो, जहां पर भी निर्भरता संबंधी अर्थ लोगे वहां वहां पे ऑन लगेगा। ये सब निर्भर होने के अर्थ दे रहे हैं। तो रिलाइंग ऑन आईएनजी फॉर्म में प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो हाई कोर्ट ने जो पहले कोई न्यायिक हस्तक्षेप हुआ था उस चीज का फेवर किया था, निर्भर होते हुए किस पर? उन निर्णयों पर जो निर्णय यूएस के द्वारा दिए गए थे, अमेरिका में, अमेरिका से जो जजमेंट्स आए थे ना, उन पर निर्भर होते हुए। उन जजमेंट में क्या था? दैट स्पोक आउट. तो यूएस ने क्या कहा था? स्पोक आउट। स्पीक आउट का मतलब खुलकर सामने आना, बोल्ड तरीके से, बिल्कुल अपनी बात पुरजोर तरीके से रखना। तो जिसने की बोला था किसके खिलाफ? लेटिंग प्रोजेक्ट्स एडवांस। उसने बोला था इसके खिलाफ कि आप लेट प्रोजेक्ट्स एडवांस। ये लेट वाला जो स्ट्रक्चर है इसका मतलब ये होता है कि आप किसी चीज की अनुमति दे देते हो, उसको बोलते हैं लेट। कि अगर आप किसी प्रोजेक्ट्स को एडवांस होने देते हो, आगे बढ़ने देते हो, टू सच ए स्टेज, एक ऐसे स्टेज तक, ऐसे चरण तक, that there is irreversible commitment of resources. ये जो कमिटमेंट ऑफ रिसोर्सेज है इसका मतलब है कि आपने वादा किया है, आपने प्रतिबद्धता दर्शाई है कि आप ये मटेरियल या फिर जो भी चीजें आपको चाहिए वो आपको उपलब्ध करवाई जाएंगी। इरिवर्सिबल का मतलब है कि अगर आपने कमिटमेंट कर दिया तो फिर आप पीछे नहीं हट सकते, आप रिवर्स नहीं हो सकते। तो ये अपरिवर्तनीय को बोलते हैं इरिवर्सिबल, ये भी एडजेक्टिव है, ठीक है। एक बार फिर समझना, तो हाई कोर्ट ने जो पहले जुडिशियल इंटरवेंशन हुआ था, न्यायिक हस्तक्षेप हुआ था, उसका फेवर किया था, किस चीज पर निर्भर होते हुए? यूएस से जो जजमेंट्स आए थे उन पर निर्भर होते हुए, जिसमें कि कहा गया था कि किसी भी प्रोजेक्ट्स को, किसी भी प्रोजेक्ट्स को, मतलब ये इस चीज के खिलाफ बोला था कि प्रोजेक्ट्स को अगर आप अनुमति देते हो आगे बढ़ने की और ऐसी स्टेज तक प्रोजेक्ट पहुंच जाता है कि फिर आप अपने वादे से नहीं मुकर सकते, तो फिर कुछ नहीं कर पाओगे। तो इस कारण से यहाँ हाई कोर्ट ने पहले ही रोकना चाहा, जैसे कि इसमें कहा गया कि अगर ये यहाँ पे अनुमति दे देता है अभी कि अभी तो काम करो, जब आपने लैंड एक्वायर कर लो उसके बाद में हम देखेंगे कि एनवायरमेंटल क्लियरेंस आपने लिया है कि नहीं लिया है, संबंधित अधिकारियों से जो अप्रूवल्स चाहिए वो लिए कि नहीं लिए हैं, वो बाद की बातें ना करके यहाँ से इन्होंने ये इस डिसीजन पर डिपेंड होते हुए, इसी एग्जाम्पल को ध्यान में रखते हुए इन्होंने अभी रोकना चाहा प्रोजेक्ट को कि अगर यहाँ पे अभी रोक दिया जाएगा तो ऐसा नहीं होगा कि हमने कोई वादा कर दिया और फिर वादे से मुकर गए, वरना तो फिर कोई चांस ही नहीं होगा। अगर एक बार आपने वादा कर दिया तो फिर तो आपको प्रतिबद्धता दर्शानी पड़ेगी। द थ्री जज बेंच, अब ये एक प्रश्न था अपना कॉमन एरर का। इसमें देखो थ्री जो है वो जज के लिए ही अगर है, बेंच को अगर मैं हटा देता हूं तो फिर तो ये जजेस होता निश्चित रूप से, लेकिन बेंच भी साथ में जुड़ा हुआ है। इसका मतलब ये जो शब्द है, ये जो नाउन है और ये भी नाउन है, तो ये जो नाउन है इस नाउन की विशेषता बताने के लिए नाउन मॉडिफायर है, नाउन क्वालिफायर का काम करता है। जब कोई नाउन दूसरे नाउन से पहले आए तो वो नाउन क्वालिफायर कहलाता है। वो एक्चुअल में तो एडजेक्टिव नहीं है, लेकिन एडजेक्टिव की तरह व्यवहार करता है। तो ऐसी कंडीशन में जब नाउन मॉडिफायर नाउन क्वालिफायर है, जिसे आप कुल मिला के एडजेक्टिव कह सकते हो, और हम लोगों ने एक बात सीखी है कि अंग्रेजी में केवल तीन चीजों का ही प्लूरल बनता है, नाउन का, प्रोनाउन का और वर्ब का। एडजेक्टिव का बहुवचन बनता नहीं है, इसलिए यहाँ पे जजेस नहीं होगा। समझ गए? थ्री जज ही होगा, जजेस नहीं करना है। तो तीन जज की जो बेंच है हैज नाउ रूल्ड, रूल का मतलब है निर्णय देना। अब उस बेंच ने, बेंच का मतलब पीठ, भाई तीन जज हैं उन्होंने मिलकर डिसीजन लिया है, तो उनकी जो बेंच है उन, उस बेंच ने निर्णय दिया है that the high court was wrong, कि हाई कोर्ट जो है वो रॉन्ग था, वो गलत था। किस चीज में? इन होल्डिंग। होल्डिंग का मतलब जो उसने रुख अपनाया हुआ था, जो व्यू उसका था, क्या चीज, अब इसको होल्डिंग को व्यू पढ़ लो आप, जो उसका दृष्टिकोण था कि जो क्लियरेंसेज है under environment forest laws were required. देखो यहाँ पे लड़ाई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की है। हाई कोर्ट तो कह रहा है कि पहले एनवायरमेंटल क्लियरेंसेज लो, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि अभी कहाँ का जरूरी है आपको, अभी तो आप जमीन वगैरह देख लो, उसके बाद ये करना सही रहेगा, अभी तो इमेच्योरिटी है ये। तो तीन जज की बेंच ने अब निर्णय दिया है कि हाई कोर्ट गलत था, किस चीज में, अपने व्यू में। क्या व्यू था कि clearances under environmental and forest laws, कि जो भी स्वीकृतियां हैं किसके तहत, पर्यावरण और जो वन जी वन के जो कानून होते हैं, फॉरेस्ट लॉज जो होते हैं, उनके तहत जो क्लियरेंसेज हैं वर रिक्वायर्ड, उनकी जरूरत थी। इवन बिफोर, किससे भी पहले, इनिशियल लैंड एक्विजिशन नोटिस, कि शुरुआत में लैंड एक्विजिशन नोटिस की उन्होंने जमीन भी अधिग्रहित नहीं की है, उससे पहले ही इन्होंने स्वीकृतियां प्राप्त करने की बात जो कही हाई कोर्ट ने, वो चीज गलत है। ये तीन जज की बेंच ने ये बात कही। It goes on to uphold, ये उस तीन जज की बेंच के लिए है, इट प्रोनाउन है। Goes on to, go on to का मतलब आगे इसने कहना जारी रखा, ठीक है। If you go on to doing, uh, if you go on to, uh, do something, it means you continue, you continue the things that you have earlier said. तो ये कह रहा है कि इट गोज ऑन, ये जो बेंच है इसने लगातार कहना जारी रखा, to uphold the centre's power. Uphold का मतलब होता है सपोर्ट करना।
अपहोल्ड का मतलब सपोर्ट करना, ये बताया था मैंने शुरुआत में ही आया था। तो यहाँ पे जो ये बेंच है इसने आगे सेंटर का जो पावर है, केंद्र सरकार की जो शक्ति है, जो पावर है, उसके बारे में भी उसको सपोर्ट भी किया टू नोटिफाई कि केंद्र सरकार की पावर है, केंद्र की ये शक्ति है to notify any stretch of land. Stretch का मतलब फैलाव, कि वो किसी प्रकार के स्ट्रेच ऑफ लैंड को पॉइंट आउट कर सकती है केंद्र सरकार, किसी प्रकार की जमीन को अधिग्रहित कर सकती है, इंक्लूडिंग ग्रीन फील्ड, और उस जमीन में खेत भी शामिल है, कृषि भूमि भी शामिल है। ग्रीन फील्ड का मतलब जहां पे भवन नहीं बने हुए हैं, जहां पे खेती होती है उसे ग्रीन फील्ड कहा जाता है। एंड नॉट मेयरली, और कह रहा है कि केवल यही पावर नहीं है केंद्र सरकार की, सेंटर की, मेयरली का मतलब ओनली, केवल यही पावर नहीं है कि यह प्री एग्जिस्टिंग रोड, कि पहले से कोई रोड एग्जिस्ट करती है केवल उसी का यूज करेगी, एज ए नेशनल हाईवे, एक राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में कहीं से भी कोई जमीन अधिग्रहित करके राष्ट्रीय राजमार्ग बना सकती है। ये बात इस बेंच ने कही। तो बेंच ने यहां पे दो बातें कही है। एक तो कहा है कि हाईकोर्ट यहां पे गलत था। हाईकोर्ट ने कहा कि लैंड एक्वायर करने से पहले ही आपको अप्रूवल ले लेना चाहिए, ये बात गलत है। दूसरा, इसने आगे ये बात कही कि ये पावर होती है केंद्र सरकार की कि वो कहीं पर भी जमीन अधिग्रहित कर सकती है, इसमें ग्रीन फील्ड लैंड भी शामिल है। इसके पास केवल इतना ही अधिकार नहीं है कि केवल जो प्री एग्जिस्टिंग रोड है, प्री मतलब पूर्व अस्तित्व में जो रोड है, पहले से जो रोड है, केवल उसी का इस्तेमाल करेगी नेशनल हाईवे के रूप में, ऐसा नहीं है। As a part of growing body, as a part of का मतलब इस भाग के रूप में, as as part of a growing body of jurisprudence. Jurisprudence का मतलब होता है न्यायशास्त्र। जूरिस्प्रूडेंस का मतलब क्या है? न्यायशास्त्र। तो as part of a growing body of jurisprudence on sustainable development, sustainable का मतलब होता है कंटिन्यूअस, लगातार। इसका मतलब क्या है? कंटिन्यूअस, लगातार, सतत। तो इसके हिस्से के रूप में क्या हिस्सा? ग्रोइंग बॉडी, बढ़ता हुआ बॉडी का मतलब एक निकाय कह सकते हो। बॉडी का वैसे तो शरीर होता है, लेकिन एग्जैक्ट अर्थ नहीं निकालना है यहाँ पे, शरीर का अर्थ तो नहीं देगा। जो न्यायशास्त्र है, इसका मतलब यह है कि न्यायशास्त्र के बढ़ते हुए रूप के हिस्से के रूप में ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जूरिस्प्रूडेंस किसको लेकर कि सतत विकास होना चाहिए, लगातार विकास होना चाहिए, इस पर आधारित जो न्यायशास्त्र है और उसका बढ़ता हुआ जो प्रभाव है उसके एक पार्ट के रूप में द टॉप कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय की बात है, हाई कोर्ट की बात नहीं, सर्वोच्च न्यायालय की बात है, हेड लेट डाउन, इसने क्या किया? ले डाउन किया। ले डाउन का मतलब है कोई भी चीज निरूपित करना, फॉर्मुलेट करना, लेकिन यहां पे इसका मतलब निकालोगे ऑफिशियली स्टेट करना, किसी बात को कहना। तो इसने टॉप कोर्ट ने क्या कहा? कहा कि ये जो केस था कर्नाटका इंडस्ट्रियल एरियाज, इटैलिक में लिखा गया है, थोड़े तिरछे अक्षर हैं, ये केस का नाम है। अ जनरल प्रिंसिपल, एक आम सिद्धांत इसने बताया, स्टेट किया, दैट इन फ्यूचर, क्या बताया कि भविष्य में before acquiring land for development, मतलब जो भविष्य के अंदर डेवलपमेंट के लिए लैंड एक्वायर करने से पहले, भविष्य में डेवलपमेंट के लिए लैंड एक्वायर करने से पहले द पॉसिबल एनवायरमेंटल इंपैक्ट, जो संभावित विपरीत पर्यावरणीय प्रभाव, ये पॉसिबल संभावित, एडवर्स का मतलब विपरीत, एनवायरमेंटल पर्यावरणीय, इंपैक्ट प्रभाव, शुड बी प्रॉपरली कॉम्प्रिहेंडेड, उनको प्रॉपरली उपयुक्त तरीके से कॉम्प्रिहेंडेड समझना चाहिए। कॉम्प्रिहेंड का मतलब समझना, अंडरस्टैंड या फैदम, एक वर्ड बता देता हूं, F A T H O M, fathom का मतलब समझना होता है, अंडरस्टैंड का पता ही होगा आपको, ये भी समझना है। And the acquisition done in a way, और कह रहा है कि अधिग्रहण जो है इस तरीके से होना चाहिए। डन कैसे आ गया, क्योंकि यहाँ शुड भी लग रखा है, तो ये शुड भी यहाँ भी मान के चलो आप। तो और एक्विजिशन इस तरीके से होना चाहिए that did not impair it, कि जो पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाए। इंपेयर का मतलब डैमेज करना है, नुकसान पहुंचाना है। एक बार फिर समझना। तो कह रहा है कि भाई लगातार विकास होना चाहिए, इस पर जो न्यायशास्त्र कहता है उसके बढ़ते हुए प्रभाव के एक पार्ट के रूप में टॉप कोर्ट ने कहा कि ये जो केस था 2006 का, उसका उदाहरण देते हुए एक जनरल प्रिंसिपल बताया, एक आम धारणा, एक आम सिद्धांत बताया कि भविष्य में कोई भी डेवलपमेंट के लिए अगर आप लैंड एक्वायर करते हो तो जो संभावित विपरीत प्रभाव हैं उसके बारे में बड़े ध्यान से प्रॉपर तरीके से समझ लेना चाहिए, प्रॉपरली एडवर्ब है, और लैंड एक्विजिशन उस तरीके से करना चाहिए कि जिससे इसको नुकसान ना पहुंचे। In a departure from this dictum, dictum का मतलब ऑर्डर होता है, डिपार्चर का मतलब क्या हो गया, डिपार्चर का मतलब रास्ता बदल लेना, डेविएट कर लेना। सुप्रीम कोर्ट लगातार कह रहा था कि कोई अभी फिलहाल क्लियरेंस की जरूरत नहीं है, फिलहाल आप ये करो सब चीजें, पहले आप लैंड एक्वायर करो उसके बाद देखेंगे। अभी इसने बात ये कह दी कि पहले क्या है ध्यान से देखो उसके बाद में, तो ये जो डेविएशन हुआ है, ये जो सुप्रीम कोर्ट अपनी बातों से मुकरा है, तो ये जो अपने आदेश से डेविएशन हुआ है, डिपार्चर हुआ है, इट नाउ सेज, अब ये कहता है कि द स्टैट्यूटरी, स्टैट्यूटरी फ्रेमवर्क, स्टैट्यूटरी क्या होता है, वैधानिक, फ्रेमवर्क का मतलब स्ट्रक्चर, गवर्निंग हाईवेज। अब ये कौन सी फ्रेमवर्क है जो कि हाईवेज को गवर्न करती है, कौन का शासन करना, तो यहाँ पे हाईवे का काम जिसके पास होता है, एंड द प्रोसेस, और वो तरीका laid down for acquiring land, वो तरीका जो कि बनाया गया है, ले डाउन किया गया है जमीन को अधिग्रहित करने के लिए, फॉर हाईवे प्रोजेक्ट्स, किसके लिए, हाईवे प्रोजेक्ट्स के लिए, did not provide for a prior clearance requirement. तो इसमें प्रायर क्लियरेंस रिक्वायरमेंट की प्रोवाइड फॉर का मतलब है कि ये इस बारे में सपोर्ट नहीं करता है या ऐसी कोई बात इसमें नहीं है। तो कह रहा है कि ये जो एक आदेश है इससे डिपार्चर होते हुए <clears throat> ये जो डिक्टम है, ये जो एक तो देखो कहावत होती है, मैक्सिम को, एक्सियोम को, प्रिंसिपल को, इन सबको भी डिक्टम कहते हैं, आदेश को भी डिक्टम कहते हैं। तो अपने जो एक सिद्धांत, एक सिद्धांत मान लो प्रिंसिपल दे रखा था, तो इस सिद्धांत से डिपार्चर होते हुए अब ये कहता है कि कोई भी वैधानिक, कोई भी गवर्निंग हाईवेज है, मतलब फ्रेमवर्क है जो हाईवे को गवर्न करती है, जो भी रूल्स वगैरह बना रखे हैं हाईवेज को बनाने के लिए, और जो प्रोसेस यूज किया जाता है लैंड को एक्वायर करने के लिए हाईवे प्रोजेक्ट्स के लिए, उनमें कहीं पर भी प्रायर क्लियरेंस की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो ये जो डेविएशन हुआ है यहाँ पे अलग बातें इसने की है, ये प्रिंसिपल अलग बताया है। अब कह रहा है कि प्रायर क्लियरेंस की जरूरत नहीं है, पहले आप जमीन अधिग्रहित करो। तो ये सब चीजें जो हैं अब यहाँ पे इसने ऐसा करते हुए, विचलित होते हुए, पथ से हटते हुए अपने इस सिद्धांत से, ये सिद्धांत जो बताया, प्रिंसिपल बताया, उसकी बात कर रहा है। आगे देखो, the court's line of reasoning. Line of reasoning का मतलब कि आप किसी भी चीज को कंक्लूड करने से पहले, किसी भी चीज के निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले जिन जिन तर्कों का यूज करते हो वो आपकी लाइन ऑफ रीजनिंग है। तो कोर्ट ने जो तर्क दिया है, एक, एक दो तीन चार जो भी तर्क दिए हैं कंक्लूड करने से पहले, based mostly on, based mostly अक्सर, अधिकांशतया, बेस्ड ऑन आधारित, तो अक्सर या मुख्यतया जो तर्क है कोर्ट के लाइन ऑफ रीजनिंग जो है, जो कि आधारित है किस पर, डेवलपमेंट सेंट्रिक स्टैचुएट्स। स्टैचुएट्स का मतलब क्या है, कानून, जो भी लीगल चीजें हैं वो, जो कि आधारित है डेवलपमेंट सेंट्रिक, विकास आधारित कानून पर। इज समथिंग, तो ये रीजनिंग जो है is something of a disappointment, ये कुछ निराशाजनक टाइप की चीज है। समथिंग कुछ, ऑफ का के या की, अ डिसअपॉइंटमेंट एक निराशाजनक चीज जैसे है। When it could have taken, कि जब ये ले सकता था, इवन एट दिस स्टेज, यहां तक कि इस स्टेज पर भी, अ होलिस्टिक व्यू, होलिस्टिक का मतलब संपूर्ण, कॉम्प्रिहेंसिव, एंटायर, टोटल, मतलब एक पूरा तरीके से देखता, नजरिया इसका ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होता, of the need for sustainable development. Need मतलब आवश्यकता, आवश्यकता के बाद में प्रेपोजिशन फॉर लगता है ऑफ की बजाय, सस्टेनेबल सतत, डेवलपमेंट, अ, ये आपका विकास। एक बार फिर समझना, तो कोर्ट की लाइन ऑफ रीजनिंग जो है, अब यहां से यहां तो इसने बताया कि किस पर आधारित है, आधारित तो किस पर है, डेवलपमेंट सेंट्रिक कानून पर, कि कोर्ट की रीजनिंग है, कोर्ट चाहता है कि डेवलपमेंट होना चाहिए, विकास होना चाहिए। तो ये जो रीजनिंग है कुछ निराशाजनक टाइप की है, ठीक है। When it could have taken a holistic view of the need for sustainable development, तो जहां उस समय जब ये कोर्ट जो है वो होलिस्टिक व्यू ले सकता था, बीच में तो दे दिया इवन एट दिस स्टेज, इस स्टेज पर भी संपूर्ण तरीके से सोचता, पूरा मतलब समग्र चीजों को सोचता इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए कि क्या इसकी आवश्यकता थी कि नहीं थी, हर एक यहां पे एंगल सोचता, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। ट्रू, ये सच है। It has left open the question. Left open the question का मतलब क्या है? <coughs> इट हैज लेफ्ट छोड़ दिया है, ओपन खुला, द क्वेश्चन प्रश्न। तो इसने एक प्रश्न सामने खड़ा कर जिसका आंसर नहीं मिला है, ठीक है। तो ये बात सच है कि इसने एक प्रश्न खड़ा कर दिया है। क्या प्रश्न है? अब प्रश्न है इसी कारण से वेदर है, क्योंकि जब भी आप इंटेरोगेट करते हो कोई चीज को तो वहां पे कंजंक्शन के रूप में वेदर या इफ आ सकता है, या आप नरेशन में पढ़ते हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में पढ़ते हो। तो अब ये बात सच है कि इसने एक प्रश्न खड़ा कर दिया है कि whether the clearances obtained after the lands were notified for acquisition are valid, कि क्या ये जो अप्रूवल्स की बात आप कर रहे हो, कौन से, obtained after the lands were notified for acquisition, कि जब जमीनों को एक्विजिशन के नोटिफाई कर दिया गया कि भाई इस जमीन को पॉइंट आउट कर दिया गया कि ये एक्वायर की जाएगी, इसका एक्विजिशन किया जाएगा, तो क्या ये जो क्लियरेंसेज हैं क्या फिर वो वैलिड हैं, क्या फिर वो सही हैं, वैलिड हैं, लीगल हैं? तो यहां पे इसने एक प्रश्न छोड़ दिया है कि जमीन लेने के बाद फिर आप क्लियरेंसेज की बात करते हो तो क्या ये वैलिड चीज है, एक बात। दूसरा, and the principle that construction of the highways, एक जो सिद्धांत है कि जो कंस्ट्रक्शन है हाईवेज का, राजमार्गों का निर्माण है, can not begin without such clearances also stays, और वो जो, अ, मतलब निर्माण है वो बगैर ऐसे क्लियरेंसेज के शुरू नहीं हो सकता, ये बात भी यहाँ पे है, ये सिद्धांत भी यहाँ पे स्टे करता है, बना हुआ है। कहने का मतलब लेखक जो है सुप्रीम कोर्ट का विरोध कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट की बातों को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, यहाँ पे खंडन कर रहा है। तो एक तो यहाँ पे एक प्रश्न छोड़ दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर आप ये कह रहे हो कि लैंड एक्वायर करने के बाद में जो ये नोटिफाई करने का मतलब पॉइंट आउट करना पड़ना इसको कि एक्विजिशन के लिए आपने नोटिफाई कर दिया कि इस जमीन को हम अधिग्रहित करेंगे, या आपने इशारा कर दिया उसको, उसके बाद में अगर आप क्लियरेंसेज ऑब्टेन करने की बात करते हो तो क्या ये चीज वैलिड है? दूसरी बात, यहाँ पे ये जो सिद्धांत है, क्या प्रिंसिपल है? प्रिंसिपल ये है कि भाई हाईवेज का निर्माण जो है वो बगैर क्लियरेंसेस के शुरू ही नहीं हो सकता, ये भी चीज जो है ये भी स्टे करता है, यहाँ पे ये सिद्धांत भी बना हुआ है। But it is not inconceivable. Inconceivable का मतलब क्या है? न समझने योग्य। कंसीवेबल समझने योग्य, इनकंसीवेबल न समझने योग्य, नोट लग गया इसका मतलब दो नेगेटिव हो गए, इसका मतलब समझने योग्य है। तो ये बात जो है समझ, समझ में आने योग्य है आराम से। क्या? दैट द कोर्ट्स पोजीशन की जो कोर्ट का रुख है, पोजीशन का मतलब स्थिति ना पढ़ के इसका जो फिलहाल का एक रुख जो है, जो भी इसने निर्णय दे, दे रहा है, जो भी ये बात कह रहा है, may have rendered, may have rendered मतलब हो सकता है कि ऐसा हुआ हो, रेंडर का मतलब बना देना, the project a fait accompli, fait accompli का मतलब ऐसी कोई चीज जो कि हो चुकी है और अब उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन ये बात समझ में आने योग्य है कि कोर्ट की जो पोजीशन है, सुप्रीम कोर्ट की जो पोजीशन है, हो सकता है कि शायद इसने इस प्रोजेक्ट को फेट एकम्पली बना दिया है। कहने का मतलब ये अप्रूवल दे रहा है, इसका मतलब उसके बाद में अगर आप क्लियरेंस की बात करते हो और सपोज करो क्लियरेंस नहीं मिलता है तो भी कुछ नहीं कर पाओगे। एक बार जमीन एक्वायर कर ली और उन्होंने फिर क्लियरेंस के लिए आवेदन किया, कुछ भी किया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो काम होकर रहेगा, ठीक है।
रिवीजन देखो, रेंडर का मतलब बनाना है यहाँ पे, वैसे तो होना भी होता है, करना भी होता है। इंपेयर का मतलब डैमेज करना है, तो पहले को जोड़ेंगे बी से, इंपेयर को जोड़ देंगे डैमेज से, डी से। स्टैचुएट का मतलब लो है, कानून से, ई से। डिक्टम का मतलब डिक्री, आदेश, सिद्धांत भी होता है, यहाँ पे प्रिंसिपल के अर्थ में था, कोई दिक्कत नहीं है। फिर सस्टेनेबल का कंटिन्यूअस है, लगातार है, सतत है, सी से। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का एडिटोरियल। अब मुलाकात करेंगे कल शाम पाँच बजे नए सेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।